हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे, खुश होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और ये जो व्यू है ये मेरा फ्रंट वाला बालकनी से है और यहाँ से काफ़ी अच्छा व्यू आता है। तो देखिए आप और एंजॉय कीजिए। चलिए अब ब्रेकफास्ट बनाते हैं। तो ब्रेकफास्ट आज मैं बारिश वाला ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने पैन में मस्टर्ड ऑयल लिया है और उसमें क्यूमिन सीड्स ऐड कर दिया। उसके बाद मैंने पोहा ऐड किया है। ये 250 ग्राम्स पोहा था और टर्मरिक मैंने थोड़ा सा ऐड किया है। यहाँ पे कुछ वेजेस लिए हैं मैंने, अनियन है, गार्लिक है, ग्रीन चिली है और फ्रोज़न मटर है। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने सोल्ट ऐड कर दिया है इसमें और इसको क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लूँगी और फिर इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। फिर मैंने उसी पैन में रिफाइंड ऑयल ऐड किया है और छः से सात ग्रीन चिली ऐड किया है। इसमें मैंने हल्का सा तोड़ लिया था बीच से। और गार्लिक ऐड किया है मैंने, एक बड़े साइज का गार्लिक लिया था, बीस बीस बाईस कलियाँ होगी इसमें। और एक बड़े साइज का अनियन लेके स्लाइसेस में कट करके उसको भी फ्राई कर लेंगे। यहाँ मैंने चाय बनाया है पोहा के साथ खाने के लिए, क्योंकि चाय के साथ पोहा का टेस्ट कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगता है खाने के लिए। और यहाँ फिर मैंने अनियन, गार्लिक और ग्रीन चिली मेरा फ्राई हो गया था, तो मैंने फ्रोज़न मटर को ऐड कर दिया और एक से दो मिनट फ्राई करके फिर पोहा ऐड करके उसको भी फ्राई कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। और बहुत ही yum, healthy and tasty breakfast बारिश का रेडी हो जाएगा। तो बस इसके चाय के साथ इंजॉय कीजिए और बारिश के दिनों में ये वाला रेसिपी ना ज़रूर ट्राई करना।
और यहाँ पे बैठ के मैं अपना चाय और पोहा का जो नाश्ता है वो इंजॉय करूँगी बाहर का खूबसूरत व्यू देखते हुए। यहाँ बैठ के मुझे नाश्ता करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि बाहर का जो व्यू है उसको देखना, एंजॉय करना अच्छा लगता है। चलिए मैं आपसे मिलती हूँ नाश्ता करने के बाद।
तो चलिए बनाते हैं लंच। तो आज मैं बनाऊंगी रगड़ा चाट या मटर की चाट, कुछ भी बोल सकते हैं आप। तो मैंने यहाँ पे मटर ले लिया है, सफिशिएंट वाटर ले लिया है और उसमें खाने वाला सोडा और नमक ऐड करके बॉयल होने के लिए रख दिया है। यहाँ मैंने पोटैटो को बॉयल कर लिया था और इमली को मैंने पानी में भिगो करके रख दिया था। तो देखिए दो विसल आने के बाद मैंने मटर को ओपन किया और मटर बहुत ही अच्छे से बॉयल्ड हो चुका था। तो यहाँ पे मैं खाने वाला जो फूड कलर होता है वो ऐड करूँगी, क्योंकि मैं इसे थोड़ा market style टच देना चाहती हूँ। और इसे ना थोड़ा देर फूड कलर देने के बाद बॉयल कर लेना है, बस इसमें और कुछ नहीं करना है। उसके बाद मैं आज टिक्की चाट बना रही हूँ। तो टिक्की चाट के लिए मैंने यहाँ पे आलू ले लिया है बॉयल करके और फूड कलर और थोड़ा सा सोल्ट ऐड किया है, बहुत थोड़ा सा। और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। हाथ से ही मैं मिला रही हूँ क्योंकि वो ज़्यादा अच्छे से मिल जाता है। और हाथ में थोड़ा सा पानी ग्रीस किया और टिक्कियाँ हम बना लेंगे। ये वाले टिक्कियाँ में हम कॉर्नफ्लोर या चावल का आटा वगैरह मिक्स नहीं करेंगे क्योंकि ये रगड़ा चाट के साथ जाएगा तो वो फिर अच्छा नहीं लगता है। फिर मैंने एक तवा ले लिया और तवा में मैंने ऑयल ऐड कर दिया है और इसको हम सेलो फ्राई कर लेंगे। चारों तरफ से ऑयल से तवा को मैंने ग्रीस कर लिया। उसके बाद इसमें हम एक एक करके सारा टिकिया रख देंगे। गाइस ये जो टिकिया चाट है बहुत ही यम और टेस्टी लगता है। मैं मेरे घर पे जैसे बनता है वैसे बनाऊंगी और मेरे तरीके से एक बार आप ट्राई करना, बहुत ही यम लगता है, टेस्टी लगता है। और वहाँ पे मैंने एग बॉयल होने के लिए रख दिया था क्योंकि हम लोग एग खाते हैं पर डे। और चाट के लिए मैं कुछ वेजीज कट कर लूँगी, जैसे धनिया पत्ता, वीट, गाजर और खीरा, अनियन, इस मूली भी मैंने लिया है। ये वाला चाट में मूली की रेसिपी भी, मतलब मूली ऐड करने से भी इस रेसिपी का स्वाद बहुत बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने सारा जो वेजिस लिया था उसको कट कर दिया है। और ये सारे वेजिस डाल देने से थोड़ा हेल्दी भी हो जाता है। बच्चे वेजिटेबल नहीं खाते, मगर चाट वगैरह जो होता है ना बच्चों को पसंद आता है। उसके साथ ही वो बहुत हेल्दी हेल्दी वेजिटेबल खा लेते हैं, क्योंकि वीट भी काफ़ी हेल्दी है, गाजर भी हेल्दी है और आपका कुकुम्बर भी हेल्दी है, खीरा। तो इसलिए आप चाट वगैरह बनाते हैं, किसी भी चीज़ को बनाते हैं ना, उसमें वेजिटेबल जिसमें ऐड होने का है आप ऐड कर दीजिएगा तो बच्चे आपके आराम से खा लेंगे।
तो चलिए बनाते हैं चाट। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट में दो टिक्की रख दी है आलू की और यहाँ पे मैंने जो रगड़ा बॉईल करके रखा था वो रख दिया है मटर की घुगनी। और पता नहीं लाइट का थोड़ा प्रॉब्लम है, इसलिए कलर चेंज लग रहा है। यहाँ पे मैंने इमली का पानी ऐड कर दिया है टू टेबल स्पून और जो भाजा मसाला होता है ना वो ऐड किया है। रेसिपी मैं आपको बता दूँगी। उसके बाद मैंने चाट मसाला ऐड किया है और काला नमक ऐड किया था और रेड चिली पाउडर। और जो भाजा मसाला है ना उसमें है धनिया, जीरा, लाल मिर्च, सौंफ। इसको अच्छे से मैंने फ्राई करके उसके बाद इसका पाउडर बना लिया और थोड़ा सा लेमन और सैलेड और ग्रीन चिली मैंने ऐड किया। आप चाहें तो मीठी वाली जो चटनी आती है वो और दही ऐड कर सकते हैं और सेब, वो सब मैं ऐड नहीं करती नॉर्मली, मैं ऐसे ही बनाती हूँ। मेरे फैमिली में ऐसा ही टेस्ट पसंद करते हैं इसलिए। और खाना वाना खाने के बाद हम लोग आ गए थे छत पे। काफ़ी बारिश हुई थी, आप देख सकते हैं। और बच्चे यहाँ खेल रहे थे और मैं अपना वॉक कर रही थी। चीकू काफ़ी इंजॉय करता है इन लोगों के साथ और अच्छा लगता है इस टाइम पे छत पे आ जाना, काम वाम करके थोड़ा सा टाइम अपने लिए भी निकालना ज़रूरी होता है। और जो दिन भर के काम करने के बाद जो थकावट हो जाती है ना, उसके बाद आप थोड़ा सा बाहर निकलो, वॉक कर लो, बच्चों के साथ खेल लो, फ्रेंड्स से बातें कर लो, तो आपका माइंड भी फ्रेश रहता है और आपको काम करने में भी अच्छा लगता है। तो थोड़ा सा टाइम आप अपने लिए ज़रूर निकालें। और बच्चों के साथ तो रियली में बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ चीकू का जो बॉटल है वो मैं बॉईल कर रही थी और मैंने बोला था ना ऑनलाइन कुछ सामान मैंने मंगाया था ऑयल वगैरह, तो वो सब आ गए हैं। मैं इस बार थोड़ा सा अलग तेल भी यूज़ कर रही हूँ, देखती हूँ कैसा होता है, नहीं तो मैं फॉर्चून और डाबर का ही यूज़ करती थी। तो यही सब था मेरा रिफाइंड ऑयल, मस्टर्ड ऑयल और ओट्स मंगाया था मैंने। और काफ़ी ऑफ़र में भी मिल जाता है आप ऑनलाइन जब मंगाते हैं तो। देखिए ये एक केजी का ओट्स है थ्री नाइन्टी फाइव का और मुझे टू फिफ्टी में मिल गया था। दो दो केजी मैंने लिया था दो पैकेट का तो फाइव हंड्रेड इसका प्राइस पड़ा था मेरे को। तो ऑनलाइन शॉपिंग करने से थोड़ा सा आपका बचत भी हो जाता है और मार्केट जा कर के
गाइस कितना अच्छा धूप निकला है आज देखिए, बहुत कड़क की धूप निकली है, बहुत अच्छा। काफ़ी दिन के बाद ऐसा धूप देखने को मिल रहा है। कल यहाँ बहुत बारिश हुई और उसके बाद आज इतना अच्छा धूप हुआ है, बहुत कड़क की धूप है।
होप आज आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you.